Hello students, welcome back to this very very important lecture series. इसके अंदर बच्चों हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं ऐसे क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम में पाँच नंबर आपका पक्का कर देगा। तो without wasting time let's begin. तो बच्चों आज हम आपके लिए लेके आए हैं आपके इस ट्रायंगल चैप्टर से सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम Thales Theorem. बच्चों इसको हम basic proportionality theorem भी बोलते हैं। तो देखिए जरा सा कि इसका स्टेटमेंट क्या होता है और क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा और पाँच नंबर कैसे आपको निकालना है। तो बच्चों एक चीज बिगनिंग में मैं क्लियर कर दूँ कि ये क्वेश्चन एज it is पूछा जाएगा आपके एग्जाम में, बट इसके साथ साथ एक और सब क्वेश्चन भी डाला जाएगा। जैसे मान लो बच्चों आपको दे दिया state and proof basic proportionality theorem, या बच्चों state and proof Thales theorem, ऐसे करके दे दिया आपको क्वेश्चन। इसके साथ साथ एक नीचे में छोटा सा कोई प्रूफ भी लगा देगा, ये एक नॉर्मल सा क्वेश्चन दे देगा और उसको भी बोलेगा कि आप ये प्रूफ कर दो, है ना। तो पार्ट ए पार्ट बी दो तरीके से ये, यानी दो एक ही क्वेश्चन में दो पार्ट रहेगा आपका। एक पार्ट में देगा state and prove this theorem और पार्ट बी में बच्चों एक छोटा सा क्वेश्चन लगाया जाएगा, करेक्ट। तो इस चीज को ध्यान रखना है बच्चों आपको। आइए अब समझते हैं जरा सा कि इस BPT को प्रूफ कैसे करते हैं, पहले ये है क्या, राइट। तो पढ़ते हैं बच्चों इसका स्टेटमेंट क्या दे रखा है इन्होंने कि if a line is drawn parallel to one side of a triangle intersecting the other two sides in distinct points, the other two sides are divided in the same ratio. बच्चों ये स्टेटमेंट इतनी इंग्लिश अपने को समझ थोड़े आती है, अपने तो बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज समझ में आता है। तो आइए बच्चों बनाते हैं एक हम ट्रायंगल यहाँ पे और देखिए इसी से सब कुछ समझेंगे। तो ये रहा हमारा एक प्यारा सा ट्रायंगल बच्चों, इसको नेम कर देते हैं, इसकी नेमिंग कर देते हैं बच्चों ए बी एंड सी, ठीक है। ये है ए बी सी हमारा एक ट्रायंगल, राइट। अब ध्यान दीजिएगा कि इसमें जो है हमने क्या किया, दो पॉइंट ऐसे सिलेक्ट किया है, यहाँ पे दो पॉइंट ऐसे सिलेक्ट किया बच्चों, ए बी पे एक पॉइंट हमने सिलेक्ट कर लिया यहाँ पे कहीं, इसका नाम दे दिया डी, और बच्चों ए सी पे एक पॉइंट हमने कहीं यहाँ सिलेक्ट कर लिया और इसका नाम दे दिया ई। और बच्चों इन दोनों पॉइंट को जब हम ज्वाइन कर रहे हैं, यहाँ से इन दोनों को जब हम ज्वाइन कर रहे हैं ना, तो जो हमें लाइन सेगमेंट मिल रही है डी ई, ये जो डी ई मिल रही है बच्चों, this D E is parallel to B C. यही बोला गया है कि if a line drawn parallel to one side of a triangle, तो बच्चों ये जो लाइन आपने ड्रॉ किया है किसके पैरेलल में, ये बीसी साइड के पैरेलल में ड्रॉ किया है। क्या कर रहा है, intersecting the other two sides. तो बच्चों ए बी एंड ए सी को यहां से इसे हटा देता हूं मैं, ओहो हो हो, ये क्या बात हुई, ओके नो प्रॉब्लम बच्चों, इसे ऐसे हटा देते हैं, चलो अब तो ठीक है। हाँ तो बच्चों ये जो DE है ये आपके BC का क्या है, पार्लेल है, और ये AB को पॉइंट D पे कट कर रहा है और बच्चों AC को पॉइंट E पे कट कर रहा है। और कैसे है कि DE is parallel to BC, correct. अब देखिए जरा सा, यदि ऐसा होता है तो, तो बच्चों क्या होगा, ये जो पॉइंट D है इस AB को जिस रेशियो में डिवाइड करेगा उसी रेशियो में ये पॉइंट E बच्चों AC को भी डिवाइड करेगा। यही तो बोल रखा है कि the other two sides are divided in the same ratio. Clear हो गया ये पार्ट। तो बच्चों यही है आपका BPT और इसी को हमें क्या करना है, प्रूव करना है। तो आइए क्या गिवन है हमारे लिए, गिवन है बच्चों ABC is a triangle, तो हमारे लिए गिवन है ट्रायंगल ABC, ठीक है जी। बच्चों क्या प्रूफ करना अपने को कि ये जो पॉइंट D है AB को जिस रेशियो में डिवाइड कर रहा है उसी रेशियो में ये पॉइंट E AC को भी डिवाइड कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ बच्चों कि AD over DB must be equal to AE over EC। Clear है? तो इसी चीज को नोट कर लेते हैं। यहाँ पे क्या करते हैं बच्चों, AD, AD over DB must be equal to AE over EC, AE over EC। यही क्या करना अपने को, प्रूफ करना है, यही चीजें अपने को प्रूफ करनी है, ठीक है जी। इतना क्लियर है बच्चों? यस। अब एक काम करता हूँ, इसे हटा देता हूँ, अभी इसकी जरूरत नहीं है। चुपके चुपके इसे हटा दीजिए बच्चों, प्यार से बिल्कुल। अरे हाँ हटाइए हटाइए हटाइए। अब देखो आपको जो है ऑप्शन नहीं है ना हटाने का, क्योंकि आपने तो पेन से लिखा हुआ है इसे, ठीक है। मेरे पास तो ऑप्शन है ना बच्चों, समझते जाइए, एक एक चीज समझते जाइए इसका। अब देखिए कहानी देखिए, कंस्ट्रक्शंस। कंस्ट्रक्शंस में क्या करने वाले हैं हम कि पहले तो बच्चों पॉइंट डी से, पॉइंट डी से हम ड्रॉप करने वाले हैं एक परपेंडिकुलर, किस पे, ए, ए सी पे, ठीक है जी। तो बच्चों यहाँ पे जब परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे तो ये एंगल कितना बनाएगा, 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। तो कुछ नाम दे देते हैं बच्चों, इसे कर देते हैं जी D M. D M is the perpendicular that is drawn on side A C. अब देखिए इसी तरीके से बच्चों यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करिए पॉइंट ई से, किस पे, ए बी पे। तो बच्चों ये कितना डिग्री का एंगल बनाएगा यहाँ पे, ये भी 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। और इसका कुछ नाम दे दीजिए बच्चों एन, ये हो गया डी एम, ये हो गया बच्चों ई एन। पहला कंस्ट्रक्शन आपने क्या किया, डी से डी एम परपेंडिकुलर ड्रॉप किया ए सी पे, ई से ई एन परपेंडिकुलर ड्रॉप किया बच्चों ए बी पे, ठीक है। अब देखिए दूसरा कंस्ट्रक्शन, दो कंस्ट्रक्शंस है इसके अंदर बच्चों, पॉइंट बी को ज्वाइन करा दीजिए ई से और इसी तरीके से पॉइंट सी को ज्वाइन करा दीजिए डी से। बस कंस्ट्रक्शन इसके अलावा कुछ भी नहीं है, ठीक है जी। तो जो जो आपने किया है बच्चों, जो जो करना में यहाँ किया है इस फिगर के साथ, वही चीजें बच्चों यहाँ पे बयां कर दीजिए, लिख दीजिए। कैसे देखिए हमने क्या किया है कंस्ट्रक्शन में, हमने किया है बच्चों D M perpendicular to AC and E N perpendicular to E N perpendicular to A B, यही तो किया है हमने, राइट। अब देखिए बच्चों इसके साथ, इसके साथ हमने ज्वाइन किया है, ज्वाइन BE and CD। कोई कंफ्यूजन बच्चों यहां तक? I hope there should be no confusion at all. तो इसके अलावा और कोई कंस्ट्रक्शन है क्या? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। तो बच्चों आइए अब यहां से स्टार्ट करते हैं हम इसका प्रूफ। तो स्टार्ट कर दीजिए बच्चों प्रूफ, ठीक है। अब प्रूफ के लिए करेंगे क्या, दो तीन बातें आपको ध्यान रखनी है बच्चों इस BPT को प्रूफ करने से पहले। पहली बात कि area of triangle, area of triangle, मैं अगले पेज पे चलता हूं बच्चों, ठीक है, ये समझने के लिए इसे इरेज कर दूंगा मैं। एरिया ऑफ ट्रायंगल बच्चों निकालते हैं हम half into base into height से। जैसे मान लीजिए एक ट्रायंगल है कुछ ऐसा आपका, है ना, इसकी ये हाइट है बच्चों और ये इसका बेस है, तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, half into base into height, ठीक है। ये फॉर्मूला लगा के आप इस ट्रायंगल का एरिया निकाल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए मान लीजिए बच्चों कि यही ट्रायंगल को ऐसे दे रखा है, इसे बेस बना रखा है बच्चों और ये है आपका हाइट, ये 90 डिग्री ये हाइट है, एल्टीट्यूड है। तो इस केस में एरिया क्या होगा, हाफ, ये वाला बेस कंसीडर करेंगे और ये वाला हाइट कंसीडर करेंगे। क्लियर है? तो बच्चों फर्क नहीं पड़ता ना, आप इसे भी तो बेस मान सकते थे, तो ये हाइट बन गया। ये भी हो सकता था कि ट्रायंगल आपको कुछ ऐसे दिख रहा है, यहां से आपने परपेंडिकुलर ड्रॉप कर रखा है, तो इसे बेस मान लीजिए आप और ये हो जाएगा हाइट। तो यहां भी क्या करेंगे आप, half into base into height, area निकल गया। ये कहानी क्लियर है बच्चों? चलिए एक और चीज समझने वाली बात है जो हम इसके अंदर यूज करेंगे, वो ये कि बच्चों मान लीजिए आपका ट्रायंगल कुछ ऐसे दे रखा है, ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल है, है ना, ये इसका बेस दे रखा है बच्चों, तो हाइट देखिए ये कंसीडर नहीं कर सकते आप हाइट, ये हाइट नहीं है, ये स्लैंट है, ये एल्टीट्यूड नहीं हो सकता है। एल्टीट्यूड बच्चों देखिए यहाँ से ये होगा, ये एल्टीट्यूड है, 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, देख रहे हैं आप, ये एल्टीट्यूड है। तो हम क्या करेंगे, इसका एरिया यदि निकालना है आपको तो बच्चों हाफ बेस हम ये कंसीडर करेंगे, बट एल्टीट्यूड हाइट ये कंसीडर करेंगे, ये यहाँ से ये वाला पार्ट।
इतनी बात क्लियर है? यस और नो बच्चों, क्लियर है? चलिए जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बच्चों, बहुत बढ़िया। आइए देखिए, इनको मैं हटाता हूँ, हटाइए हटाइए। अब आ जाइए वापस अपने फिगर में। अब, अब मुझे एक बात बताइए, ये जो एरिया है आपका, यानी ये जो ट्रायंगल है A D E, A D E, देख रहे हैं आप? यदि आप चाहते हैं तो मैं आपके लिए थोड़ा सा और लाइफ इजी बना देता हूँ। कैसे देखिए, इसको मैं यहाँ शिफ्ट करता हूँ, इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करता हूँ, इधर एक्सटेंड करता हूँ, ठीक है। अब देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये जो ट्रायंगल एरिया दिख रहा है ना आपको, ये ट्रायंगल ए डी ई, इसको मैं फिलिंग कर देता हूँ, फिल कर दिया। देखिए ये इस ट्रायंगल की मैं बात कर रहा था, ठीक है, इसी ट्रायंगल। अब इसे हटा देता हूँ, काम हो गया हमारा। मैंने दिखा दिया आपको कि मैं ए डी ई ये वाले ट्रायंगल की मैं बात कर रहा था। देखिए ये वाले ट्रायंगल की ए डी ई। अब इस ए डी ई का एरिया निकालना है बच्चों, आप दो तरीके से निकाल सकते हैं। कैसे? देखिए इसको मैं साइड रखता हूँ यहाँ पे, दो तरीके से निकाल सकते हैं आप। एक बारी ना इसे बेस मान लीजिए, इसको बेस मान लीजिए, तो ये क्या बनेगा आपका हाइट। ये बात समझ में आ रही है? ये बेस है तो ये क्या बनेगा बच्चों, हाइट। तो निकाल लेंगे half into base into height, निकल गया। दूसरी बार क्या कर सकते हैं बच्चों, इसे बेस बना देंगे तो ये बन जाएगा हाइट। यानी सेम ट्रायंगल ए डी ई का एरिया दो तरीके से निकाला जा सकता है बच्चों। एक बारी बेस मान लेंगे हम ए ई को तो हाइट हो जाएगा डी एम, और एक बारी बेस मान लेंगे बच्चों ए डी तो हाइट हो जाएगा ई एन। सेम ट्रायंगल है बट एरिया बच्चों हम दो तरीके से निकाल सकते हैं। क्लियर है ये पार्ट? तो चलिए आइए, यही चीज, इसकी जरूरत नहीं है, ठीक है, इसे चाहे तो आप हटा भी सकते हैं, चलो हटा दिया, ठीक है। आइए तो बच्चों यहाँ पे लिखते हैं हम area of triangle A D E, ठीक है, A D E is equal to, पहले मैं कंसीडर करता हूं बच्चों बेस किसको, ए डी को, तो half times of A D times of E N, E N, ये क्या है बच्चों, ए डी बेस है, ये वाला बेस है, और ये ई एन क्या है बच्चों, एल्टीट्यूड है। क्लियर है ये पार्ट? चलिए इसे कर देते हैं बच्चों इक्वेशन नंबर वन। सेम कहानी रिपीट कर देते हैं, इसी ट्रायंगल का एरिया ए डी ई का इस बारी कंसीडर कर लेते हैं बेस ए ई और एल्टीट्यूड डी एम, तो निकालते हैं, लिखिए again, again area of triangle A D E, तो बच्चों हाफ, इस बारी बेस क्या लेने वाले हैं हम, बेस लेने वाले हैं बच्चों ए ई, ए ई, और एल्टीट्यूड क्या होगा बच्चों, डी एम, ये हो गया आपका डी एम, इक्वेशन नंबर बन गया आपका टू। यहां तक कोई कंफ्यूजन है क्या? I hope there should be no confusion at all. अब बच्चों ध्यान दीजिएगा तो इन भाई साहब का एल एच एस और इनका भी L H S equation one and two का दोनों तो सेम ही है। देख रहे हैं सेम ही ट्रायंगल का एरिया निकाला गया है ना बच्चों, तो आर एच एस भी सेम होगा, सीधी सी बात है। तो करा दीजिए सेम आर एच एस। तो फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू चलते हैं अगले पेज पे और यहाँ लिखते हैं बच्चों फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू क्या लिखा जा सकता है बच्चों, half times A D times E N, half times A D times E N is equal to half times A E times D M, A E times D M. बच्चों यहां से एक बात बताइए, हाफ एंड हाफ काटा जा सकता है क्या? बिल्कुल काट सकते हैं। तो यहां पे देखिए ए डी, ये ए डी, एक काम करिए बच्चों यहां से ए ई इधर ला दीजिए, डिवाइडेड, यहां से ई एन को उधर भेजिए, तो ये बच्चों D M as it is है, ई एन आके आपका डिवाइड हो गया। कोई कंफ्यूजन? इसे इक्वेशन नंबर थर्ड बना दीजिए और छोड़ दीजिए एज इट इज. इतना ही करके इसे छोड़ दीजिए, जब जरूरत होगा उसके अकॉर्डिंगली इसका यूज करेंगे। ठीक है जी, आइए अब वापस से आते हैं अपने डायग्राम। क्या कहानी देखा हमने, हमने यूज किया ए डी ई का एरिया दो तरीके से निकाला। एक बारी बच्चों बेस मान लिया था ए डी और हाइट था हमारा ई एन, दूसरी बारी बेस मान लिया था ए ई और एल्टीट्यूड क्या था बच्चों, डी एम। ठीक है, चलिए आइए बच्चों साथ साथ में एक और कहानी है जिसे आपको सीखना है। ठीक है, क्या कहानी है बच्चों? ये एक नाइन्थ ग्रेड का थ्योरम हुआ करता था कि मान लीजिए यहाँ पे एक हमने लाइन बना रखा है, ऐसे मान लीजिए एक लाइन ही ये और एक लाइन यहाँ पे है। चलो मैं थोड़ा सा ना अच्छा लाइन बना देता हूँ, इसका यूज कर लेता हूँ बच्चों। एक छोटी सी लाइन है ये और एक ये बड़ी सी लाइन है, ठीक है, और ये दोनों के दोनों लाइन कैसी है बच्चों, पार्लेल है एक दूसरे के। ये लाइन और ये लाइन एक दूसरे के क्या है, पार्लेल है। तो अब एक बात ध्यान दीजिएगा, इसके बीच में आप जितने भी ट्रायंगल बनाएंगे, लेट से ये एक मैंने ट्रायंगल बना दिया, ठीक है, नाम कुछ दे दीजिए बच्चों ए बी सी, ठीक है। अब हमने क्या किया, एक और ट्रायंगल बना दिया ऐसे, ठीक है, इसका कुछ नाम दे दीजिए आप डी, ए डी बी। देख रहे हैं आप, इन दोनों ट्रायंगल का क्या है, बेस सेम है, सेम बेस है, सेम बेस है। देख लीजिए इस वाले ट्रायंगल का भी बेस क्या है बच्चों, ए बी है, और इस वाले ट्रायंगल का भी बेस क्या है, ए बी ही है। और खास बात क्या है कि बच्चों ये दोनों के दोनों ट्रायंगल ये एक पेयर ऑफ पैरेलल लाइन के बीच में बना है। तो बच्चों ऐसे जितने भी ट्रायंगल्स बनेंगे जो किसी दो पैरेलल लाइंस के बीच में बने हो, मान लीजिए ऐसे दो पैरेलल लाइंस है, ऐसे मान लीजिए दो पैरेलल लाइंस है, ठीक है, और इनके बीच में आप थाउजेंड ट्रायंगल्स बना लीजिए, बच्चों ध्यान रखिएगा, यदि उनका बेस सेम है तो उनका एरिया भी सेम होगा। यही थ्योरम बताता है कि कितने भी triangle, n number of triangles which are situated between the two parallel lines and they have the same base, then they are going to have the same area. ठीक है, उनका एरिया बच्चों सेम होगा। कब? कंडीशन क्या है कि बच्चों दो पैरेलल लाइन के बीच में होने चाहिए और उनका बेस सेम होना चाहिए। ठीक है, ये कहानी क्लियर हो गई। Same base and situated between the same parallel line, तो बच्चों वैसे सारे ट्रायंगल का एरिया सेम होगा। ठीक है, चलिए जी, इन कहानी को हटा देते हैं। अब हमारा काम हो गया है, कंसेप्ट हमने सीख लिया है। आइए वापस, क्या अभी जो हमने सीखा है वही कहानी यहाँ पे रिपीट नहीं हो रही है? बच्चों जरा सा देखिएगा, बी डी ई देख रहे हैं, बी डी ई, ये वाला ट्रायंगल जरा सा देखिए। आपको बताया गया है यहाँ पे कि गिवन में क्या था, ट्रायंगल ए बी सी, इसके अंदर बच्चों हमें बताया गया था कि डी ई जो है that is parallel to B C. ये एक चीज आप नोट कर लीजिएगा कि ये जो डी ई है इस तरीके से ड्रॉ किया गया है कि that should be parallel to the third side, यानी बी सी के पार्लेल है। तो बच्चों डी ई इसके पार्लेल है तो दो पार्लेल लाइन हो गया पहला चीज। और बच्चों जो ट्रायंगल आपने यहाँ पे सिलेक्ट किया है, देखिए जरा सा, जो यहाँ पे आपने ट्रायंगल सिलेक्ट किया है बच्चों, एक ये रहा ट्रायंगल आपका, ठीक है, एक ये ट्रायंगल रहा और एक ये ट्रायंगल रहा। क्या ये दोनों ट्रायंगल दो पैरेलल लाइन के बीच में बना है? हाँ, डीई एंड बीसी दो पैरेलल लाइन से बच्चों, ये जो ट्रायंगल है इन्हीं दोनों के बीच में बना है। और इनका बेस, ये जो डीई इसका बेस है बच्चों, ये दोनों के लिए है। इस वाले ट्रायंगल का भी यही बेस है और ट्रायंगल डीसीई का भी यही बेस है। क्या समझ में आया बच्चों कि इन दोनों ट्रायंगल का एरिया सेम होगा। बट सबसे बड़ा क्वेश्चन क्या है कि इनका एरिया है क्या, है ना। अब देखिए इनका एरिया निकालते कैसे हैं। तो यदि मैं यहाँ पे एक ट्रायंगल कुछ ऐसे बना दूं, रुक जाइए, ऐसे बनाता हूं बच्चों, एक ट्रायंगल मैं कुछ ऐसे बना रहा हूं, ध्यान दीजिएगा, ये ट्रायंगल ऐसे बना हुआ है बच्चों, ये ऑब्ट्यूज एंगल है, हाँ, ये इसका मैं बेस कंसीडर करने वाला हूं। क्या इसको हाइट कंसीडर किया जा सकता है? नहीं, बिल्कुल नहीं बच्चों, भूल की गलती नहीं करना, ये हाइट नहीं है। हाइट क्या होगा, यहां से आपको परपेंडिकुलर ड्रॉ करना पड़ेगा, ये हाइट है, ये हाइट नहीं हो सकता है, ऑब्ट्यूज एंगल है ना बच्चों, 90 डिग्री एंगल होना मैंडेटरी है एल्टीट्यूड के लिए। जैसे यही चीज को मैंने अभी इतना मेहनत करके बच्चों आपको यहाँ पे सिखाया है क्या कि एक लाइन आपने ड्रॉ कर दिया ऐसे, ये एक ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल है, ये बेस तो है बट ये हाइट नहीं है, ये हाइट है, देखिए ये हाइट है बच्चों, ये एल्टीट्यूड है, बेस तो ये है आपका एक्सेप्टेड, बट ये क्या है आपका, ये एल्टीट्यूड है, ये नहीं।
क्लियर? तो इसकी एरिया जब निकाला जाएगा ना, इसका एरिया, तो बच्चों half into base into height लिखेंगे आप, बट एल्टीट्यूड ये लेंगे, नॉट दिस, नॉट दिस, ये नहीं लेंगे आप। क्लियर है? चलिए यही कहानी बच्चों आप लगा दीजिए, कहाँ पे, यहाँ पे, in triangle area of triangle B D E. तो बच्चों बेस तो हमारा, हम्म, बेस तो हमारा ये है एक्सेप्टेड, बट बच्चों एल्टीट्यूड ये नहीं है। एल्टीट्यूड क्या है, ये है, देख रहे हैं आप, ये एल्टीट्यूड है। एरिया किसका निकाल रहे हैं आप, इसका एरिया निकाल रहे हैं आप। कहानी समझ में आ रही है? हाँ, चलिए तो लिख लीजिए बच्चों, क्या लिख देंगे हम कि area of triangle B D E that is going to be half into base into height, half base बच्चों बी डी और हाइट आपका ई एन। तो लिखिए यहाँ पे area of triangle B D E that is going to be equal to half into base, base क्या है बच्चों, D, D B times height क्या है बच्चों, ई एन। चेक कर लीजिए एक बार जरा सा, मैंने सही लिखा है नहीं। डी बी आपका बेस है और ई एन क्या है बच्चों, हाइट है, एल्टीट्यूड है। क्लियर है ये पार्ट? चलिए तो इसी तरीके से इसे कर देते हैं बच्चों इक्वेशन नंबर फोर, ठीक है। एंड एरिया ऑफ ट्रायंगल, यहाँ आ जाइए, सी डी ई, ये वाला ट्रायंगल, ये वाला देखिए बच्चों triangle C D E, area of triangle C D E, area of triangle C D E. तो इसमें भी क्या होगा बच्चों, हाफ बेस, बेस इस बारी क्या होगा, बेस इस बारी बच्चों हम लेंगे ई सी, और हाइट क्या होगा बच्चों, डी एम, क्योंकि ये तो हाइट हो नहीं सकता, 90 डिग्री वाला ये है ना एंगल, तो D M that is going to be the height, तो ई सी ओवर डी एम। तो बच्चों यहाँ पे लिख दिया आपने ई सी टाइम्स डी एम। ये है बच्चों आपका इक्वेशन नंबर फिफ्थ। क्लियर है? ध्यान दीजिएगा, तो ये जो एरिया है, area of triangle B D E and area of triangle C D E, ये इक्वल होगा। यहाँ पर नीचे लिखिए एच एच एच, तो एरिया एच ऐसे लिख देते हैं बच्चों, H the triangle, the triangle B D E and C D E, C D E are having, are having the same base, same base and are situated, are situated between, B by W का मतलब बच्चों between, between the same, between the same pair of, between the same pair of parallel lines, between the same pair of parallel lines, है ना। देयरफॉर, देयरफॉर क्या मैं बोल सकता हूं बच्चों कि area of triangle BDE must be equal to area of triangle CDE, CDE क्या लिखा जा सकता है? ये थ्योरम है डायरेक्ट नाइन्थ ग्रेड का, यही तो, इसीलिए तो मैंने इतना सारा पहले मेहनत किया कि इस थ्योरम को मैंने समझाया। तो बच्चों इक्वेशन फोर्थ एंड फिफ्थ से क्या हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि ये जो ये एरिया और ये एरिया जब सेम है तो इनका बच्चों ये आर एच एस भी इक्वल होगा। तो लिख दें हम कि half times D B times E N is equal to half times E C times D M. Check कर लीजिए बच्चों, कोई कंफ्यूजन है क्या इसके अंदर? शायद नहीं होना चाहिए। तो यहाँ से one by two, one by two, rest in peace, R I P, खत्म। तो बच्चों यहाँ पे आप देखिएगा तो ये जो डी बी है ओवर ई सी कर दीजिए। यहाँ से बच्चों डी एम को एज इट इज छोड़िए और ई एन को नीचे भेज दीजिए, करेक्ट। अब जरा सा इसे इक्वेशन नंबर बना दीजिए six. Equation third and six को ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए बच्चों, इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को देखिए, क्या समझ में आया? D M over E N, D M over E N, इन दोनों का जो आर एच एस है वो तो सेम ही है। तो एक पेज ऐड कर लेते हैं यहाँ पे, चलिए, और बोलते हैं बच्चों from equation third and six, बच्चों इनका आर एच एस सेम है तो क्या इनका एल एच एस भी सेम होगा? तो A D over A E, A D over A E must be equal to D B over E C, D B over E C. Check कर लीजिए, क्या ये वाली बात समझ में आई बच्चों? ये और ये दोनों को मैंने क्या कर दिया, इक्वल लिख दिया। क्यों? क्योंकि बच्चों इनका आर एच एस क्या है, इनका आर एच एस सेम है। कोई कंफ्यूजन? आई होप कि बच्चों यहां तक सारी कंसेप्ट क्लियर है। चलिए जी, बहुत बढ़िया, अब तो प्रूफ हो गया, खत्म हो गया। यहां से देखिए एडी बच्चों इस डीबी को नीचे ला दीजिए और यहां से एई को ऊपर भेज दीजिए, एई ओवर ईसी। चेक करिए जरा सा आपको प्रूफ क्या करना था। देखिए टू प्रूफ, अच्छा यहाँ से ये कहानी कोई बात नहीं, रहने दीजिए, वो तो स्टेटमेंट अब हमने देख लिया है, तो दैट्स ऑल राइट। बच्चों क्या प्रूफ करना था अपने को, AD over DB is equal to AE over EC. क्या यही मिला है हमें? AD over DB is equal to AE over EC, hence proved.
Hence proved. बच्चों ये जो लाइन लिखने की खुशी है ना, ये जो स्टूडेंट एग्जाम में लिखता है, हाँ हेंस प्रूव्ड, जो आनंद है, राइट, इसे वर्ड्स में एक्सप्रेस नहीं कर सकते, राइट। तो एक एक चीज जो हमने आज बताया है बच्चों, उसको नोट करिए आप। यदि कहीं कुछ डाउट रह जाता है तो इस वीडियो को दोबारा से प्ले करिए, क्योंकि ये सारे के सारे क्वेश्चंस जो मैं डिस्कस करने वाला हूँ फाइव Marks पक्का में, ये बहुत ही हाईली इंपॉर्टेंट होंगे आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, हम आपसे फिर मिलेंगे इस सीरीज के अगले, अगले वीडियो लेक्चर में। Till then bye, take care.